रेडीमेड यानी कि बाजार से लाया हुआ एक्सटेंशन बोर्ड कितने दिनों तक चलता है ये बात कौन नहीं जानता है। लेकिन दोस्तों फिर भी हम लोग बार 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 यही गलती करते हैं कि कभी भी हमें अगर एक से ज़्यादा पॉइंटों के ऊपर हमें काम करना है, यानी कि एक ही जगह पे हमें चार पांच पॉइंटों की ज़रूरत है, तो हम लोग क्या करते हैं, बहुत आराम से जाते हैं मार्केट में, वहाँ से एक एक्सटेंशन बोर्ड रेडीमेड खरीद करके लाते हैं और उसका हम इस्तेमाल करते हैं और वह कुछ ही दिनों के बाद में हम देखते हैं कि वो एकदम कबाड़ा हो जाता है, एकदम ख़राब हो जाता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को इसी का परमानेंट सोल्यूशन देने वाला हूँ कि अगर आपको किसी स्थान पर एक से ज़्यादा पॉइंटों की आवश्यकता है तो उसको आप रेडीमेड ना ला करके आप अपने घर पे बनाइए और आपको उसको बनाने में कोई भी मेहनत नहीं लगती है दोस्तों, कोई भी आपको मतलब एक्स्ट्रा ज़्यादा मतलब खर्चा करने की जरूरत नहीं है। और आज जो मैं आपको एक्सटेंशन बोर्ड बनाने का तरीका बताने वाला हूं वो आपका मतलब सबका बाप निकलेगा, मैं आपको गारंटी से कह रहा हूं। आप लोग यकीन मानिए मेरी बात पे, आपको खुद विश्वास होगा जब आप दो साल के बाद आपका उसका एक्सटेंशन बोर्ड का कुछ खराब होगा तो आपको पता चलेगा कि हाँ जी सच में जो ramuprasad कह रहे थे वो बिल्कुल सही कह रहे थे। तो चलिए दोस्तों फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि अगर आपको एक्सटेंशन बोर्ड की आवश्यकता पड़ती है तो आप रेडीमेड ना लेकर के अपने घर पे बनाइए। कैसे बनाना है चलिए आपको बताते हैं। तो दोस्तों इस तरह का एक्सटेंशन बोर्ड बनाने के लिए आपको किसी भी बिजली की दुकान पे चले जाना है और वहां जा करके उनसे कहना है कि सर जी मुझे चार सॉकेट वाला एक्सटेंशन बोर्ड बनाना है, आप मुझे चार सॉकेट की कटिंग और एक स्विच की कटिंग वाला मुझे सीट दे दीजिए। सीट के बाद में आपको एक उसी साइज का आपको एक बॉक्स लेना पड़ेगा और बॉक्स लेने के मतलब बॉक्स आपका लकड़ी का होता है। लकड़ी के अलावा आप अगर चाहें तो मॉडलर में बनाना चाहते हैं तो मॉडलर में भी इस तरह का एक्सटेंशन बोर्ड बना सकते हैं, ठीक है। तो उसका प्लास्टिक का बॉक्स वगैरह आता है और इसका आपको लकड़ी का मिलता है, ठीक है। आठ पाँच की आपको सीट और लकड़ी का बोर्ड ले लेना है और उसके बाद में आपको चार सॉकेट लेने हैं। कोना कंपनी के हमने लिया है, आप किसी भी कंपनी के ले सकते हैं जो आपको अच्छा लगता है, जिसको आपको बढ़िया लगता है कि हमारा जी ज़्यादा दिन तक चलेगा। और दोस्तों आपको एक स्विच लेना है, ये सब के सब आपको छः एम्पेयर के ही लेने हैं। और उसके बाद दोस्तों इसके साथ में आपको ये चार पेंच भी लेने पड़ेंगे। चार पेंच लेने के बाद में आपका सामान सारा रेडी हो जाता है। और थोड़ा सा आप कम से कम एक मीटर या दो मीटर तार ले लीजिए, या आपको जितना लंबा तार इसके अंदर लगाना है उतना लंबा आप इसमें तार ले लीजिए, ठीक है। तो इतना सब कुछ लेने के बाद में आपको आकर के घर पे सिंपली आपको इस तरह से टाइट कर देना है, जैसे मैंने इसके अंदर कस रखा है। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा, जो इसका लिखा हुआ है, जैसे कोना लिखा हुआ है यहाँ पे है, ये आपका सब सबका सब ऊपर ही होना चाहिए, इस तरह से ऊपर ऊपर होना चाहिए ताकि आपका ये सीधा रहे सब कुछ। और स्विच के अंदर भी जो कोना लिखा हुआ है ये हिस्सा भी आपका ऊपर होना चाहिए, तभी आपका सही से काम करेगा। अगर आप ये लिखा हुआ नीचे कर देंगे तो आपका ये जो स्विच है ये उल्टा काम करने लग जाएगा, यानी कि इस तरह से बंद होता है और इस तरह से चालू होता है, तो आपका इस तरह से चालू होगा और इस तरह से बंद होगा। तो ऐसी गलती आप मत कीजिए, सेटिंग करते समय इस बात का जरूर ध्यान रखें। चलिए अब आपको हम इसका कनेक्शन दिखा देते हैं कि हमने इसका कनेक्शन कैसे करना है जब हमारा ये फिट हो जाता है पूरी तरह से। तो चलिए इसको फटाफट से हम खोल के आपको दिखाते हैं।
तो दोस्तों देख सकते हैं हमारा ये बोर्ड जो कि पेंच हमारे खुल गए हैं और खुलने के बाद में आप देख सकते हैं हमने इसके अंदर इस तरह से कुछ कनेक्शन कर रखा है। सबसे पहले दोस्तों आपको ये जो स्विच है आपका, जैसे बटन है जो खटका, ठीक है, इसके अंदर से एक तार लेना है और आपको जो सॉकेट का जो एल लिखा हुआ है जहाँ पे लाइन का निशान है देख सकते हैं इस तरफ, ठीक है, तो सभी लाइन वाले पॉइंटों के अंदर ही आपको सभी तारों को एक करके मतलब एक कर देना है, इसमें से निकालना है, यानी कि स्विच के अंदर से निकाल के सिंपली आपको इस बोर्ड के अंदर लाना है इस लाइन वाले पॉइंट पे, और उसके बाद में इस लाइन वाले पॉइंट से लेकर के इसी में से तार शॉर्ट करके देख सकते हैं हमने शॉर्ट कर रखा है पूरा, यहाँ से लेकर के दूसरे वाले सॉकेट में लाना है, दूसरे सॉकेट में से फिर तीसरे में, तीसरे में से फिर चौथे में आपको लाना है। और इसी तरह से दोस्तों सॉकेट के दूसरे पॉइंट में दोस्तों एक छोटा सा तार का टुकड़ा लेना है, उसको ले आकर के दूसरे पॉइंट पर लगा देना है कुछ इस तरह से। उसके बाद में फिर इधर से ला के यहाँ पे लगा देना है, इसके बाद ला करके हमें यहाँ पे लगा देना है, यानी कि न्यूट्रल वाले पॉइंट पे लगा देना है। इसके अंदर दोस्तों न्यूट्रल आएगा और इसके अंदर आपकी लाइन यानी कि फेस आएगा। तो फेस दोस्तों हमेशा स्विच से ही आता है और स्विच से हमारे जो फेस होता है वो काटा जाता है, लाइन को काटी जाती है, यानी कि जब हमें इसको इस्तेमाल नहीं करना है या कभी कोई दिक्कत हो रही है तो उसकी वजह से हम ताकि हम अपने बटन के द्वारा इस लाइन को काट सकें तो, तो उसके लिए हम लोग इसके अंदर एक स्विच लगाते हैं और स्विच से हम ताकि हम करंट को काट सकें। और कभी भी आप कोई भी बोर्ड का कनेक्शन करते हैं तो आपको ध्यान देना चाहिए कि आपके जो फेस यानी कि लाइन की जो तार लगी हुई है वो आपके स्विच के पॉइंट पे ही हो, यानी कि स्विच से ही होकर के आपके सभी पॉइंटों के ऊपर करंट जाना चाहिए ताकि आपको जरूरत पड़ने पे आप इसके करंट को काट सकें, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ध्यान से देख लिए हमने इस तरह से इसका कनेक्शन किया है और इसके अंदर सिंपली स्विच के जो दूसरा पॉइंट है उसके ऊपर हम एक फेस का तार लगा देते हैं और दूसरा जो न्यूट्रल का वायर है वो हमें किसी भी न्यूट्रल वाले पॉइंट पे हम लगा देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमें इसका कनेक्शन करना है। आप अगर यहाँ पे ये तार को अगर आप इसके ऊपर लगा देंगे तो आपका ये जो बोर्ड है पूरी तरह से डायरेक्ट हो जाएगा। है हाँ, एक काम आप जरूर कर सकते हैं कि अगर आप ये नीचे वाले पॉइंट के हटा करके ऊपर वाले में लगा देंगे और ये वाले तार को हटा करके आप इसमें लगा देंगे तो भी आपका जैसे ऐसे इस तरह से कनेक्शन करने पर काम कर रहा है वैसे ही आपको वैसे भी काम करेगा, उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी उस तरह से तार को लगाने में। लेकिन आपका ये तार डायरेक्ट इसके अंदर नहीं लगा हुआ होना चाहिए, यानी कि ये दोनों तारें आपस में शॉर्ट नहीं होनी चाहिए। लाल वाले तार कहीं निकाल के आप इसके अंदर लगा दें, ऐसा नहीं करना। ये वाला आपको डायरेक्ट लगाना है, लेकिन फेस का आपको हमेशा स्विच के अंदर ही लगाना है, स्विच से ही होकर के आपका बटन चालू करने पे ही फेस आपका बोर्ड के अंदर आना चाहिए। तो इस तरह से दोस्तों इसका कनेक्शन हो जाता है और आपका ये लंबे समय तक चलेगा और कभी ये खराब नहीं होगा दोस्तों। और इसकी सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों, मैंने क्यों कहा कि आखिर ये एक्सटेंशन बोर्ड का बाप है, वो इसलिए दोस्तों मैं बताता हूं क्योंकि एक्सटेंशन बोर्ड कोई भी होता है आप उसको रिपेयर नहीं कर सकते। उसकी अगर मान लीजिए उसकी स्विच खराब होगी तो आप उसकी स्विच को चेंज नहीं कर सकते, उसका सॉकेट खराब हो गया तो सॉकेट को आप चेंज नहीं कर सकते। लेकिन इस तरह के बोर्ड को अगर आप अपने घर पर बना लेते हैं तो कभी भी साल में दो साल में कभी कोई पार्ट्स अगर इसके मान लीजिए एक सॉकेट खराब होते तो आप इसको आराम से निकाल करके बदल सकते हैं और फिर से आपका ये जो बोर्ड है वो नया हो जाएगा। इसलिए ये सबका बाप ठहरा, ठीक है। इसके अंदर जो वायर लगा रखा है दोस्तों, हमने छोटा सा लगा रखा है, आपको जितनी जरूरत है आप उतना तार इसके अंदर लगा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों सबकी जरूरत अपने हिसाब से होती है, कितने दूरी से उसको कनेक्ट करना है कितने दूरी से नहीं करना है। हमें केवल यहीं से कनेक्ट करना है, यहीं से मतलब सिंपली ऐसे लगा देना, इसलिए हमने इतना बड़ा तार इसमें लगा रखा है।
आपको जितना जरूरत है उतना लगा लीजिए, लेकिन हाँ एक बात का ध्यान रखिएगा, इसके अंदर जो वायर लगाना है दोस्तों आपका कम से कम डेढ़ एम का होना चाहिए, वो भी कंपनी का हो, लोकल तार मत लगाइएगा, नहीं तो बोर्ड तो आपका नहीं फूकेगा लेकिन आपके तार बार बार खराब होती रहेगी, फूकती रहेगी, जलती रहेगी।